नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा ने विवाधित बयान दे दिया है दरसल साक्षी महराज ने बकरीद और दिवाली की तुलना करते हुए कह डाला कि अगर बिना बकरे के बकरीद मनेगी तब बिना पटाकों के दिवाली मन सकती है फिलहाल कोई भी इस पर ग्यान ना बाटे दरसल दिवाली पर आतिश बाजी ना करने संबंधित पोस्ट सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है कई राज्यों की सरकारों ने दिवाली पर पटाकों को पूरी तरीके से बैन कर दिया है इतना ही नहीं सरकार के इस फैसले पर कई तबकों ने दिल खोल कर स्वाकत किया है लेकिन ये क्या? साक्षी महराज को दिवाली पर आतिश बाजी पर बैन जरा सा भी रास नहीं आ रहा है यही वज़ा है कि साक्षी महराज ने आतिश बाजी को लेकर सोशल मीडिया पर लिखा जिस साल बकरे के बगैर बकरीद मनेगी उसी साल से पटाकों के बगैर दिवाली मनेगी साक्षी महराज ने कहा प्रदूशन के नाम पर पटाकों को लेकर कोई ज्यादा ग्यान ना बाटे साक्षी महराज के इस पोस्ट को काफी शेयर किया जा रहा है सोशल मीडिया पर उनके इस पोस्ती खूब चर्चा हो रही है वैसे आपको बता दें ये कोई पहली बार नहीं जब साक्षी महराज ने इस तरह का विवादित बयान दिया हो बलकि इस से पहले भी गाहे बगाहे उनकी जुबान से कई ऐसी टिपणिया निकल ही जाती है जिनकी काफी चर्चा होती है बता दें हाल ही में बीजेपी सांसत कोरोना से संक्रमित पाए गए थे इस बात की जानकारी खुद उन्होंने ही दी थी बीजेपी सांसत ने ये भी बताय था कि वो पिछले काफी वक्त से इसके लक्षन महसूस कर रहे थे टेस्ट कराया तो कोरोना पॉजिटिव आये साक्षी महराज ने पिछले एक हफते में उनके संपर्क में आये लोगों को भी कोरोना टेस्ट करानी की सलहा दी थी बहराल बकरीद और दिवाली को लेकर दिये गए साक्षी महराज के बयान पर क्या है आपकी राए हमें जरूर बताईएगा